दोस्तों ये है हीरो की Xoom 110, पिछले साल आई थी और लोगों को बड़ी पसंद आई, बट इस साल हम जो वेट कर रहे हैं वो है इस स्कूटर का। ये है Hero Xoom 125। दिखाते हैं क्या कुछ यहाँ पे डिफरेंट मिलेगा, क्या कुछ स्पेशल मुझे लग रहा है, और क्या आपको थोड़ा वेट करना चाहिए Hero Xoom 125 R के लिए या नहीं, बताएंगे इस वीडियो में। और Features क्या कुछ है वो भी आपको ज़रूर बताएंगे। वीडियो अगर पसंद आता है ज़रूर अंत तक बन रही है, चैनल कीजिए सब्सक्राइब। कुछ टेक्निकल बातें आपको बता देते हैं। ऑब्वियसली प्लेटफॉर्म सेम है, लेकिन बहुत कुछ आपको देखने में सेम लगेगा, चेंजेस किए गए हैं। फॉर एग्जांपल बड़ी इंजन है, एक सौ चौबीस पॉइंट छः सीसी का आपको इंजन मिल जाएगा, जिसका आउटपुट है लगभग साढ़े नौ बी एच पी और दस दशमलव एक न्यूटन मीटर का टॉर्क। लेकिन जो यहाँ पे वेट है वो भी बढ़ चुका है, 120 किलो वज़न है इस 125 सीसी Xoom Xtec का। और इसका जो कंपटीशन है वो डायरेक्ट टी वी एस एनटॉर्क और सुजुकी एवनिस से दिखाई पड़ता नज़र आ रहा है। यहाँ पे देखिए फ्यूल टैंक जो है, जो 110 आता है उसका फ्यूल टैंक सीट उठा के भरना होता था, इसके लिए बाहर की तरफ दिया गया है। ऑल एलईडी लाइट्स आपको मिल जाएंगे। पीछे की ओर देखिए आपको स्प्लिट टेल लैंप Design दिख जाएगा। एक्स आता है 110 में, यहाँ पे design is little different. Also LED blinkers मिल जाते हैं। 110 जो आता है उसमें आपको हैलोजन ब्लिंकर्स दिख जाते हैं। ऑल्सो साइड प्रोफाइल जो है यहाँ पे डुअल पैनल फिनिश दिख रहा है। जो छोटा वाला वेरिएंट आता है मतलब 110 वाला, वहाँ पे ये सिंगल पैनल दिखाई पड़ता है। ergonomics मोटा मोटा सेम ही है। मेरी हाइट रेफरेंस के लिए पाँच फुट आठ इंच और मैं काफ़ी आराम से अपराइट होके यहाँ पे बैठ पा रहा हूँ। आपको ट्विन ग्लव बॉक्स सामने दिख जाता है। यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी दिया गया है। चाबी आपको दिखा दें, चाबी काफ़ी सिंपल सी रखी गई है और यहाँ पे आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन भी दिख जाएगा। यहाँ पे आपको हीरो का जो कनेक्टिविटी ऐप आता है वो भी मिलेगा। इंस्ट्रूमेंटेशन बहुत हद तक सेम है, लेकिन 110 में एक छोटा सा वाइजर आता है, वो वाइजर 125 में नहीं दिया गया है। फिनिश जो है, मुझे बटन्स यहाँ पे जो कीज़ दिख रहे हैं ये थोड़ा सा डिफरेंट फील हो रहा है 110 के मुकाबले। 110 में थोड़ा बेसिक है, यहाँ पे फील थोड़ी सी बेहतर लग रही है। ऑल्सो जो ये मिरर्स है वो काफ़ी हद तक 110 से मिलते जुलते हैं। I three S इसमें मिल जाएगा, मतलब इंजन स्टार्ट स्टॉप, अब जब ट्रैफिक पे खड़े होते हैं आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक कट ऑफ दिख जाएगा। सामने की ओर आएंगे, this light is similar to the 110 Xoom, हालांकि थोड़ा सा आपको और एग्रेसिव दिखेगा। यहाँ पे एक स्प्लिट Design दिख जाएगा, लेकिन एलईडी में फिनिश किया गया है। टायर्स भी अगर कंपेयर करें तो यहाँ पे थोड़े बेहतर टायर्स आपको दिख जाएंगे। एमआरएफ के टायर्स दिए गए हैं, वहीं यूरो वहीं यूरोग्रिप के टायर्स इस्तेमाल होते हैं 110 सीसी में। अलॉय वाला जो Design है ये भी डिफरेंट है 125 आर में।
ब्लिंकर्स का यहाँ पे देखिए जो एडिशन किया गया ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, नीट इंटीग्रेशन। सीट की कुशनिंग भी 110 से थोड़ी सी बेहतर है। Overall this is your Hero Xoom 125 जो इस साल भारतीय बाज़ार में आनी चाहिए। कीमत की बात करें तो लगभग 95,000 से लाख रुपए के बीच होनी चाहिए और थोड़ी सस्ती हो सकती है, लेकिन that ball park figure should be under one lakh rupees. Does it excite you? आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। ऑल्सो 125 सीसी आप लेना चाहेंगे या फिर Xoom 110 make sense for you, आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much for watching. Video पसंद आया हो like, share and subscribe to our YouTube channel.